CAIIB की तैयारी का सही समय कौन सा है और वो कौन सी बातें हैं जो इस समय आपको CAIIB को क्लियर करने के लिए आज से ही स्टार्ट कर देनी है। हेलो दोस्तों, CAIIB जिसका नहीं हो पाया उसको अगर CAIIB अभी भी करना है और वो भी ओल्ड सिलेबस से, जिससे कि नया सिलेबस जो कि फाइव पेपर वाला है उस तक आप ना जाएं, क्योंकि वो इक्वल टू एमबीए हो जाएगा। मैं हर वीडियो में आपको ये बात बता रहा हूँ। बहुत से आपके ऐसे दोस्त होंगे जिन्होंने CAIIB क्लियर किया और वो ये बोलते हैं कुछ नहीं जी, एग्ज़ाम आएगा, एग्ज़ाम आने से एक हफ्ता पहले पढ़ लेना और ये कर लेना, वो चैनल देख लेना, वो नोट्स पढ़ लेना और आपका CAIIB पास हो जाएगा। देखिए, आप इस मुगालते में बिल्कुल ना रहें, क्योंकि हो सकता है ये पास करा दे, लेकिन दस अटेम्प्ट लोगे तो शायद एक वाले में ऐसा हो जाएगा। तो इसके लिए फिर आप क्या करें, इसके लिए जो मेरी सलाह है, बहुत सिंसियर सलाह, CAIIB JAIIB से बहुत ही डिफर करता है। CAIIB में कॉन्सेप्चुअल नॉलेज, केस स्टडी इतने डेप्थ में होती है कि अगर आपने टॉपिक को प्रॉपरली नहीं पढ़ा तो समझ लीजिए वहाँ पर आप अनकंफर्टेबल पोजीशन में होंगे एग्जाम में। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहली बात, जितना भी CAIIB का सिलेबस है, अगर आप उस सीट पर बैठते हैं बैंक में तो सबसे पहले उसको विजुअलाइज कीजिए। एक एक चीज़ वो क्यों की जा रही है, अगर रीजनल ऑफिस से, एचओ से कोई रिटर्न मांगी जा रही है, उसके पीछे का लॉजिक। आप फॉरेक्स में काम करते हैं तो एक एक एक्टिविटी उसका लॉजिक, आप एडवांसेस में काम करते हैं तो उसका भी लॉजिक क्या है। यानी कॉन्सेप्ट को बहुत क्लियर करना जरूरी है। और वो डे आपका जिस दिन से आप ऐसा करने लग जाएंगे, इसका मतलब आपने CAIIB की तैयारी शुरू कर दी। दूसरी बात, बहुत हल्का हल्का डेली कुछ ना कुछ, चाहे आप एक पेज पढ़ें और एक पेज ऐसा पढ़ें कि एक पेज में जो भी लिखा हुआ है वो आपको बिल्कुल समझ में आ जाए। नोट्स बनाते हैं तो उससे अच्छी तो कोई बात होती ही नहीं है। और जो भी अवेलेबल वीडियोस आपको मिलते हैं, जो भी फ्री अवेलेबल वीडियोस मिलते हैं, उनको देखिए, उस टॉपिक को देखिए, उस नोट्स को पढ़िए, या वीडियो अगर आपने पहले देखा है तो उस नोट्स, उस बुक में वो ढूंढिए वो कहाँ पर है, क्योंकि जब तक आप सिलेबस से बहुत फैमिलराइज नहीं होते हैं तब तक आप एग्जाम में ये सोचते हैं ये टॉपिक कहाँ से है, कैसे होगा। तो कॉन्सेप्ट अच्छा करने के लिए आपको क्या करना है, जो भी आप वीडियो देख रहे हैं, जो भी नॉलेज आपके सामने हो रही है, उस चीज़ की थ्योरी बुक में कहीं ढूंढिए और उस थ्योरी को आप प्रॉपर पढ़िए। और ऐसा करने से आपकी CAIIB की जो तैयारी शुरू हुई है, जब आप धीरे-धीरे करते हैं, नोट्स बनाते हैं, वीडियो देखते हैं, अपने माइंड में एक टारगेट रखिए कि जो कमिंग CAIIB का एग्ज़ाम है, कसम खा लीजिए कि इस बार आपको पूरा करना है, और वो तभी होगा पूरा। हमेशा आपके सिरहाने पर वो बुक्स ज़रूर रखी रहें, मतलब आपकी नज़रों से वो बुक घर में कभी भी दूर नहीं होनी चाहिए। और अगर वो हमेशा सामने रहेंगी तो ही मजबूर करेंगे आपको बुक पलटने को। मैकमिलन की बुक सिलेबस के अकॉर्डिंग मोर देन सफिशिएंट होती है अगर आप कंप्लीट पढ़ते हैं तो।
और अगर आप एडवांस केस स्टडी करना चाहते हैं तो देखिए एडवांस केस स्टडी के लिए बता दूं मैं, बुक्स में एक लिमिटेड केस स्टडीज अवेलेबल हैं। एडवांस के लिए आपको क्या करना, डिफरेंट प्रैक्टिस सेट उठाने पड़ेंगे, या जो ये CAIIB का जो ट्यूटोरियल, वीडियो ट्यूटोरियल अवेलेबल हैं उनको देखकर भी आप कुछ ऐसी डेप्थ चीज़ निकाल सकते हैं जो बुक से बियॉन्ड है। और जो CAIIB की मैगजीन आती है, एक तो CAIIB vision और बैंकिंग क्वेस्ट, ये दो मैगजीन आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है। CAIIB अगर आप ढंग से कर रहे हैं, अगर आप इस तरह कर रहे हैं कि देख लेंगे होगा तो ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट टाइम देख लेंगे। दूसरी बात, किसी भी ऐसे रेगुलर चैनल को यूज कीजिए, क्लासेस ज्वाइन करिए, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, क्योंकि क्लासेस आपको मजबूर करती हैं कुछ ना कुछ पढ़ने के लिए। मीन्स हम लोग इतने थक जाते हैं बैंकिंग जॉब से कि हमें कोई कहने वाला भी तो होना चाहिए कि आज हम ये पढ़ेंगे, पूछने वाला भी होना चाहिए। तो जो पिछले बार का हमारा एक्सपीरियंस है, आप जो हमारे जो स्टूडेंट्स पास हुए हैं उनसे पूछिए उन्होंने किस तरह पढ़ाई की थी, और वो पढ़ाई करने के लिए रेगुलर होना मस्ट है। इस बार हमने अपनी क्लासेस के लिए एक नया एक्सपेरिमेंट शुरू किया। इस बार हम क्लासेस बहुत ज़्यादा लेंगे, लेकिन छोटी-छोटी लेंगे। मीन्स छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट। एक दिन में हो सकता है हम 20 मिनट की क्लास लेंगे, सिर्फ 20 मिनट की। कंपल्सन होगा ज्वाइन करने का। 20 मिनट में आप एक पॉइंट सीखते हैं, 20 मिनट में फिर दूसरा पॉइंट सीखते हैं, और जब वो चैप्टर पूरा होता है तो डेफिनेटली 2-3 मार्क्स तो सॉलिड बनते ही बनते हैं। और अगर उसकी केस स्टडी आपने सॉल्व कर ली तो 5 मार्क्स भी आपके उस टॉपिक से आ सकते हैं। और इसके लिए हमारी क्लासेस के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, और जो शुरू में आते हैं आपको पता है उनको कुछ बेनिफिट मिलते हैं जो बाद में आने वालों को नहीं मिलते, जैसे कि रिवीजन का बेनिफिट। कुछ टॉपिक्स जो इंपॉर्टेंट होते हैं जब रिवीजन करते हैं तो रिवीजन का बेनिफिट लास्ट एबीएम और बीएफएम में जो भी हमने रिवीजन क्लास ली उसमें से 12-15 मार्क्स के सॉलिड क्वेश्चन इसलिए हुए क्योंकि लोगों ने रिवीजन क्लास को ज्वाइन किया था। फ्री क्लासेस की बात करें तो जितने भी यूट्यूब पर क्लास आती हैं वो बेसिकली फ्री होती हैं, लेकिन उसका एक ड्यूरेशन होता है, वो कितनी देर तक अवेलेबल रहेंगी ये नहीं पता। फिर आप दोबारा उस क्लास को देखना चाहेंगे तो आपको नहीं मिलती। लेकिन मोबाइल एप्लीकेशन में वही क्लास रिकॉर्डेड होके होती है, पुराने जो हमारे कॉन्सेप्चुअल लेक्चर्स हैं वो वहाँ पर अवेलेबल है, और उसके साथ जो हमारी लास्ट 2 लाइव क्लास हुई है कंप्लीट कोर्स वाली 160 के आसपास की क्लासेस जो वहाँ अवेलेबल है वो वहाँ पर अवेलेबल रहती हैं। प्लस जो न्यू क्लास होंगी, जो अभी हमारा नेक्स्ट एग्जाम आने वाला है, उस एग्ज़ाम के लिए जो, जो जुलाई में मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है, जुलाई या अगस्त में जो भी एग्ज़ाम होगा 2020-22 का, वो एग्ज़ाम की जो क्लासेस हैं उसके इनरोलमेंट स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप इन इनरोलमेंट में कोई डिस्काउंट चाहते हैं तो वो डिस्काउंट ऑफर के लिए आप लोग कॉल करिए, वो देखा जाएगा। अगर आप JAIIB के हमारे पुराने स्टूडेंट हैं, हमारे लॉयल स्टूडेंट हैं, तो अकॉर्डिंगली आपको कोई ना कोई डिस्काउंट ज़रूर दिया जाएगा। या कभी-कभी संडे में जब हमारा ऑफ़र आता है तो उस ऑफ़र में आप ज़रूर लीजिए, क्योंकि वो ऑफ़र बहुत ही अच्छा ऑफ़र होता है। वहाँ पर आपको कभी-कभी तो 60% तक डिस्काउंट मिलता है। तो एक बार मैं पूरी समरी को दोबारा से रिवाइज करता हूं कि कैसे आप तैयारी करें। सबसे पहली बात, आप जिस सीट पर बैंक में काम कर रहे हैं उस सीट पर जो भी काम होता है उसको अपनी थ्योरी से रिलेट कीजिए। इकोनॉमिक्स के लिए जो भी जीडीपी बजट से रिलेटेड जो मिनिस्ट्री के स्टेटमेंट्स होते हैं फाइनेंस मिनिस्ट्री के, उनको आप देखिए। कोई भी ऐसा डेवलपमेंट आरबीआई के लेटेस्ट डेवलपमेंट है जो न्यूज़ आती है उसको ज़रूर देखिए। यूट्यूब का नोटिफिकेशन किसी भी चैनल का अगर आपको, आपको उससे थोड़ा लगता है कि कुछ सीख पा रहे हैं तो ज़रूर देखिए। तेज़ स्पीड में करके देखिए, कैसे भी करिए, कुछ सुनते रहिए, अपने नोट्स बनाइए, बुक को पूरा रीड करिए, बुक को हमेशा अपने पास रखे रहती है जिससे आपको याद रहे कि हाँ ये बुक इसलिए है कि मुझे CAIIB करना है। और अपने मन में एक बात ज़रूर बैठा के रखिए कि मुझे CAIIB ओल्ड सिलेबस यानी 3 पेपर वाले कॉन्सेप्ट से पास करना है। अगर आप नेक्स्ट उसमें जा रहे हैं तो डेफिनेटली आप मान लीजिए कि आपको 5 पेपर वाला करना पड़ेगा। तो बेहतर यह है कि तैयारी कर लीजिए, हम आपके साथ हैं। और मैं एक चीज़ और अनाउंस करना चाहता हूं यहाँ पे कि अब जो हमारे वीडियोज आएंगे, जैसे हमारे वर्ड टू वर्ड वाले वीडियो कंप्लीट बुक के ख़त्म हो चुके हैं, अब कॉन्सेप्ट और इम्पॉर्टेंट पॉइंट बहुत ही बेहतरीन वीडियो आने वाले हैं जिसके लिए हमारा होमवर्क चल रहा है और वो धीरे-धीरे करके आपको यूट्यूब पर दिखाई देंगे। और ये आपके CAIIB, आपकी नॉलेज, आपके बैंकिंग, आपके प्रमोशन के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। आप लोग हम पे ट्रस्ट करते हैं और प्यार देते हैं। हमारे जो ऐप डाउनलोड हैं लगभग 19,000 होने वाले हैं। 19,000 लोगों के ऐप डाउनलोड JAIIB CAIIB में एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट है मेरे लिए। और हम लोग फ्री क्लासेस के नाम पे स्टडी मटेरियल में जो भी लाइव क्लास होती है उसके लिंक प्रोवाइड करते हैं। वो अलग बात है कि वो 2 दिन में या 3 दिन में हट जाते हैं, लेकिन जो लोग फ्री में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए। दूसरा, जो यूट्यूब से पढ़ना चाहते हैं, उन्होंने यूट्यूब की मेंबरशिप ले रखी है, वो लोग यूट्यूब की मेंबरशिप लेने के बाद एक बार हमसे कांटेक्ट जरूर कीजिए, क्योंकि प्लेलिस्ट हम लोग अपने मोबाइल ऐप के थ्रू प्रोवाइड कराते हैं, यूट्यूब के थ्रू प्रोवाइड नहीं कराते हैं। इसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आपकी कोई क्वेरी है अपनी क्वेरी भेज सकते हैं। और जो भी, जितने भी लोग इस बार JAIIB कंप्लीट करेंगे, अगर वो वीडियो मेरा देख रहे हैं तो CAIIB के साथ हमारे साथ जरूर जुड़िएगा। और दोस्तों इसी के साथ फिर हम मिलते रहेंगे आपसे यूट्यूब पर नए-नए वीडियो के साथ। और जो लोग कोर्स सब्सक्राइब करेंगे उनको मिलेंगे हम जूम live classes में। Thank you very much.